तो गाइस फाइनली पर्मेन वार बिट्विन टू प्लाइनेट्स का नेक्स्ट अपिसोड आ चुका है तो इतने दिन वेट के लिए सौरी तो बीना किसी देरी के जल्दी से वीडियो को शुरू कर देते हैं तो गाइस पिछले एपिसोड में तुम लोग ने देखा था पर्मेन और बाकी सब उस कृष्टल के खोज में निकल जाते हैं जो कृष्टल पर्मेन के पावर के लिए एक चावी था तो जब वो उस कृष्टल के लोकेशन में पहुच जाते हैं तो उन्हें पता चलता है कि जो crystal का location है दो universe से connected है जो कि 500 साल में एक ही बार खुलता है तो जब हमें पता चलता है कि वो crystal जो है वो दो universe से connected है तो कोई भी उसे अपना property नहीं मान सकता है तो उस crystal को लेके पर्मैन और उनके बीच में एक match हो जाता है कि जो उसको पहले छोएगा वो crystal उनका तो दुसरे universe के पर्मैन और हमारे universe के पर्मैन के बीच में एक मुकाबला होता है जिसमें दोनों एक साथ जीच जाते हैं और दोनों का हथ एक ही साथ उस crystal के उपर पड़ जाता है तो इससे यह पता चलते है कि वो crystal किसी को भी नहीं मिल रहा तो वो एक fight match रख देते हैं जिसमें जो जीतेगा वो उस crystal को ले जाएगा तो इसका मतलब अभी हमें लड़ना होगा और कोई चारा भी नहीं है तो अब आगे क्या तुम तैयार हो मैं हमेशा तैयार रहता हूँ पर मैं यह याद रखो कि यह तुम्हारा पहला hand to hand combat है तो इसलिए ज़्यादा जल्द बाजी करने की कोई जरूरत नहीं है अराम से लड़ो तो दोनों के बीच में fight शुरू होने ही वाला रहता है तो उस वक्त सेन कहता है जरा रुप जाओ लगता है यह crystal में कुछ गड़ बढ़ है तो उसी वक्त सेन एक हीटर निकाल देता है और उस हीटर से उस crystal को जलाने लग जाता है और सारे इसे देखके बहुत ज्यादा चोक जाते है और परमैन कहता है अरे यह आप क्या कर रहे हैं तुम्हारा दिमाग तो ठीक है तुम उस crystal को क्यो जला रहे हो जगा इस crystal को दिहान से देखो यह एक नकली crystal है यह वो crystal नहीं है जिसके बारे में तुम सोच रही है अगर तुम परमैन के शक्तियों वाला crystal जलाते हो तो वो इतने असनी से नहीं जल सकता और यह crystal मेरे आग लगाते ही पूरे जल के राक हो गई तो तुम कैसे कह सकती हो कि यह असली crystal crystal है अगर इस crystal में परमैन की शक्तिया है तो इस crystal को इतने आसन जगे पे कोई नहीं रखेगा ऐसे तो इसे कोई भी उठा के ले जा सकता है असली crystal कहीं और है और उसे डूरना बहुत जाद मुश्किल हो सकता है हाँ शायद तुम सही कह रहे हो और अचानक से वहाँ पर एक भूकंप आ जाता है और पूरा गुफा हिलने लग जाता है और जब भूकंप बंद हो जाता है तो वहाँ पर एक रास्ता खुल जाता है यहाँ पर तो एक और रास्ता खुल चुका है हाँ शायद ही यह उस असली crystal की और ले जाएगा हमें तो सारे लोग उस रास्ते के अं तो उन्हें एक चमकता हूँआ चीज दिखता है। यह वही क्रिष्टल है। हाँ यह वही क्रिष्टल है। इतने दूर से भी इतना जाथा चमक रहा है। तो जैसे जैसे वो लोग उस crystal के और बढ़ने लग जाते हैं तो भोहती ज्यादा तेज हवाई आने लग जाते हैं और अचानक से वो सारे एकी जगए पे रुप जाते हैं और mixo कहता है मुझे ऐसा लग रहा है कि आगे खत्रा है मुझे एक dark power sense हो रहा है तो सेन कहता है हाँ तुम दार्क पावर को सेंज करने लग गए हो यह परमेन की ताकत है परमेन शक्ति का पावर है कि वो कौन से भी ताकत को सेंज कर सकता है और वो ताकत तुमारे अंदर भी आ चुकी है यानि कि तुम एक दार्क पावर को भी सेंज कर सकते हो तो परमین कहता है ये बात करने का समय नहीं है आगे मुझे लग रहा है कि बहुत बड़ा खत्रा है और अचानक से वहाँ पर काला धुवा आ जाता है और उस धुवा को देखके परमین को लगता है कि शायद मैंने इसे कहीं पर देखा है और जब वो काले धुवे में से एक monster आ जाता है यह वही monster होता है जो mixo को भहती अच्छी तरीके से जानता है और mixo को भहती गुस्से वाले नजर से देखता है यह तो वही monster है जब bird planet डिस्ट्रोई हुआ था तो यही monster वहाँ पर था और मैंने इससे fight भी किया है जिस वक्त bird planet पे वह illusion हुआ था जिसके बारे में हिनाता बात कर रही है यह तो वही monster है लेकिन मुझे तो लगाता कि यह बस एक illusion था तो हिनाटा कहती है हाँ यह तो बस एक illusion था यह real में exist कीया से करता है वह bird planet का attack वह वो और वह तो बस एक illusion था और यह monster भी illusion रहना चाहिए था लेकिन यह रियल में एक्जिस्ट क्यूं है मैंने तो इससे डिस्ट्रॉय होते हुए देखा था लिकिन यह अभी तक जिन्दा कैसे है और वो यहां कैसे है फिलाल तुम लग किस बारे में बात कर रहे हो वो हमें नहीं पता आगे एक मॉस्टर है थेले उस पे ध्यान दो लेता हुए तो पर्मैन अपने परमैन पावर को कंसंट्रेट करकर अपने curo कर देता है और बहुत ही तेजी से उस मंस्टर को किक कर देता है तो पहले से तो प्रम्न और दुसरे उनिवर्स का परमेन उससे काफी देर लड़ते हैं लेकिन उससे कोई भिहारा नहीं पाता और आखिर में वो मॉस्टर एक अटैक कर देता है और वो कहता है लगता है आज हमारी मुलाकर प्रॉसित नहीं की और अचनक से वहाँ पर बहुत ही तेज रोशनी आ जाती है और किसी को कुछ पता नहीं रहता कि ये सब क्या हो रहा होत जाते हैं और कहीं पर ट्रांसपोर्ट होके गिर जाते हैं और पर्मैन और बाकी सब ट्रांसपोर्ट होके गिर जाते हैं बर्ड प्लैनेट पे और दूसरे यूनिवर्स से आये होगे लोग भी अपने यूनिवर्स में ट्रांसपोर्ट हो जाते हैं और जब पर्मैन और बा मेरी गल्टी है अगर मैं और ताकतवर होता तो मैं शायद उसे हरा देता और इस वक्त हमारे पास वो क्रिश्टल भी हो चुका होता यह सारी गल्टी अपने आप पर मट डालो पर मैं हमें नहीं पता था कि वो राक्षास इतना ताकतवर हो सकता है अब छोड़ो उस के बिना ही ताकतोर बनूँगा मैं यह दिखा दूँगा कि किसी चीज के हल्प से हम पावर को हासिल नहीं कर सकते हैं तो सेन कहता है क्या तुम यह कर सकते हो बिना क्रिश्टल के मदद से तुम यह पावर हासिल कर सकते हो तो परमान कहता है मैं वो क्रिश्टल के बिना ही त खाकतोर बनुंगा तो गाईज यह एपिसोड यही पर खतम होता है और यह यह सीजन का लास्ट एपिसोड था अभी अगले एपिसोड सीजन टू का आएगा जो कि होने वाला है Revolution of Furman Season 2 Episode 1 तो वो अगले वीडियो में आएगा तो वीडियो पसंद आयो तो लाइक कर दे न तो हम मिलेंगे इसके नेक्स्ट एपिसोड में तब तक के लिए गुडबाई